और क्या हाल चाल भाइयों, तो स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। तो भाइयों आज की ये वीडियो बहुत ही खतरनाक होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में किसी भी सुपरस्टार को मैं चूज़ नहीं करूंगा, क्योंकि भाई आप लोग कमेंट करके बताते ही नहीं हो कि किन किन सुपरस्टार का मैच किया जाए। तो आज अपन रैंडम पिक करेंगे सुपरस्टार को, जो जो सुपरस्टार आएंगे अपन उनका मैच करवाएंगे। तो भाई पहले सुपरस्टार हैं भाई अपने Jimmy USO और दूसरे सुपरस्टार हैं भाई अपने mark henry. तो इन दोनों के बीच में होगा भाई First Blood Match. तो चलिए इस मैच को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कौन जीतता है। उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिए, क्योंकि भाई बहुत ही मज़ा आने वाला है और आगे भी ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियो आती रहेंगी। तो भाई आते ही साथ भाई mark henry सार ने तो भाई बिल्कुल डोमिनेट करना स्टार्ट कर दिया है। जैसे कि रियल लाइफ में भी जब वो खेलने आते थे या फिर wwe में फाइट करने आते थे तो एक नेचर रहता था भाई उनका डोमिनेट करने का। तो भाई वही हाल उनने इस वक्त Jimmy USO का कर दिया भाई, डोमिनेट करके रखा है अभी तो भाई Jimmy USO को mark henry सर ने। देखते हैं आगे कौन जीतता है इस वीडियो को। भले ही अभी डोमिनेट कर रहे हो mark henry सर, हो सकता है आखिरी में जाके हार जाएं। और मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि भाई ये wwe है, ये रियल वाली wwe नहीं है जिसमें स्टोरी लाइन चलती है, जिसमें फिक्स रहता है कि भाई roman और कोडी का मैच है तो भाई roman को जीतना है या फिर कोडी रोड्स को जीतना है। ये भाई गेम प्ले है, इसमें कब क्या हो जाए किसी को कुछ नहीं पता। जैसे कि भाई अभी तक तो बिल्कुल mark henry सर ने पूरा डोमिनेट करके रखा है भाई Jimmy USO को, बहुत ही खतरनाक तरीके से मार रहे हैं। लेकिन भाई मैंने अभी तक इनको उसका खून निकालने की कोशिश करते हुए नहीं देखा कि एक आध बार कोशिश करें कि फेस पे पंच करें या फिर कुछ करें जिससे Jimmy USO का खून जल्दी से जल्द निकले। भाई ये करते हुए तो मैंने अभी तक नहीं देखा। और Jimmy USO जब से आए हैं भाई, जब से पिट ही रहे हैं, पता नहीं भाई क्या करना चाहते हैं Jimmy USO. और भाई अभी तो मंडे नाइट रॉ में या फिर फ्राइडे नाइट स्मैकडाउन में जब roman रेंज की पिटाई चल रही थी तो भाई उनके साथ जे ऊसो आ गए थे। मेरे को लगता है भाई अब वापस से पुरानी ब्लड लाइन असेंबल होगी और जो नई ब्लड लाइन है अभी solo सिकोवा की भाई उसके साथ होने वाली है इनकी घमासान स्टोरी लाइन। तो भाई अब तो भाई Jimmy USO ने जे ऊसो को बुला लिया एबिलिटी यूज करके, और अब भाई mark henry सर गए। अब भाई इनकी बनेगी सैंडविच, इस तरफ भी ब्रेड उस तरफ भी ब्रेड, बीच में रह जाएंगे mark henry सर, दोनों तरफ से कुटाई शुरू होगी। ये देखो भाई मैंने बोला था ना, अब इनकी सैंडविच बनेगी। लो भाई जे ऊसो ने भाई लगा दिया है, सुपर किक लगा दी है।
मैं बोल रहा हूँ ना भाई, अब mark henry सर जीत नहीं सकते, अब तो ये हारेंगे। लेकिन अभी भी कुछ कह नहीं सकते भाई, हो सकता है जीत जाएं, हो सकता है हार भी सकते हैं, क्योंकि जब तक भाई जे ऊसो यहाँ पे है और जिमी दोनों हैं रिंग में, तब तक तो भाई mark henry सर नहीं जीत सकते, क्योंकि भाई दोनों ही मारेंगे, एक नहीं दोनों। भाई Jimmy USO ने भाई गद्दारी कर दी जे ऊसो के साथ भाई, स्टील स्टेप्स उठा के मार दी भाई जे ऊसो को, जबकि भाई वो तो इसकी मदद करने के लिए आया था, लेकिन भाई लो एक बार और मार दी। उसने तो बता दिया भाई Jimmy USO ने कि भाई मुझे तेरी मदद नहीं चाहिए, जहाँ से आया था भाई तू वहीं वापस चला जा, मैं अकेला। देखो भाई लड़ाई हो गई भाई, जे ऊसो ने भी आर्ग्यू कर दी और भग चुका है यहाँ से। अब बचे हैं भाई Jimmy USO और mark henry सर बस दोनों। अब देखते हैं भाई, अब ये भाई जिसने भी एक बार भी कोशिश करी दू, एक दूसरे को मतलब खून निकालने की, उसका खून निकल जाएगा भाई एक ही बार में। तो भाई अब देखने वाली बात होगी बहुत भयंकर वाली कि कौन जीतता है यहाँ से। तो भाई मेरे को लगता है जहाँ तक अपर हैंड Jimmy USO के पास है, अगर एक बार भी वो कोशिश कर लेता है भाई मारने की, देखिए भाई फेस ही को डैमेज करते जा रहा है लगातार, भाई जीत गया मेरे हिसाब से तो भाई Jimmy USO भाई निकल गया, खून निकल गया mark henry सर का, और mark henry सर ये मैच हार चुके हैं। तो आपको ये मैच कैसा लगा, ये वीडियो कैसी लगी, कमेंट में ज़रूर बताएं, और इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं आप इस वीडियो को अगर आपको अच्छी लगी हो तो। और भाई कमेंट करके ज़रूर बताएं कि नेक्स्ट वीडियो किन किन सुपरस्टार के बीच में बनाएं। क्या भाई नेक्स्ट वीडियो बिग शो के ऊपर और Jimmy USO के ऊपर बना दें, ताकि क्योंकि भाई बिग शो डिफेंड करने के लिए आ चुके हैं यहाँ पे mark henry सर को कि भाई उनके साथ चीटिंग हुई है। अगर आप लोग कमेंट करते हैं तो नेक्स्ट वीडियो बिग शो और Jimmy USO के ऊपर बना दूंगा।